नमस्कार मौहलात सुखाडिया विश्विद्याले के द्रश्यकला विभाकी ओर से आयुजित स्प्रिंग 2019 का समापन हुआ इस कारिशाला में कुछ ऐसे कलाकार भी आये जिन्होंने उद्यपूर में अपनी छाप छोड़ गए उन्ही में से एक थे हंसराजी जो की एक बहतरिन कलाकार है और वहाँ जैपूर के रने वाले हैं इन्होंने उद्यपूर में आयोजित इस कारिशाला में कबार सेना के एक जवान को बनाया जिसकी एक हाथ में तिरंगा है तो दूसरे हाथ में बंदूग जो पाकिसानी आतंग वाजियों को मानने के लिए तयार खड़ा है देखिए आप भी एक स्टोरी मेरा नाम हंसराज कुमाउत है मैं जेपूर से आया हूँ और ये स्प्रिंग उद्यपूर करके एक इंटरनेशनल आर्ट सिंपूजियम चल रहा है जिसमें देश विदेश से कई कलाका रहे हैं 40 पेंटर हैं जिसमें स्क्रेप में दिया गया तो स्क्रेप से में कुछ कलाकरते बनानी थी सब अपने अपने साब से काम करें मैंने बनाया वह एक 25 विट हाइट काई कि इंडियन सोल्जर एक सिपाई है जो जिसको आप देखोगे तो जिस तरह से एक वह स्क्रेप है उसको हाइडनेस और उसकी एक एनरजी को नजर आए तो मेरा यह माना अभी पुलवामा में जो कांड हुआ था बंबलाज जो है थे तो अभी देश में पूरे में बहुत ही व्याकवता चाही वीता हूं उसी कॉंसेप्ट के पूर मैंने एक सोल्जर को बनाया अभी जब यह सुक करने का यह मतलब था कि आर्टिस्टों किसी भी फिल्ड से हो उसको देखके एक अपना एक वह सुभाव रखे और अपना काम करते जाए अभी जो प्यार का महूल बना रहे हैं तोड़ा समझाईस बात करें मतलब यंग जनरेशन में अगर यह मार पीट इस तरह के खून खराबे जिसी बाते होगी तो मुझे लगता नहीं कि को सोल्यूसन है ज्यादा अच्छा है कि तोड़ा सा सपोर्ट मतलब अपन इंडियन सब को अप